Hello students, class twelfth में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है VECTOR ALGEBRA. तो इस चैप्टर के जो ये क्वेश्चन नंबर, एग्जांपल नंबर 28 है, हम इसको डिस्कस करने वाले हैं, जो कि पेज नंबर 456 पे है। अगर आप ये क्वेश्चन पढ़ो तो इस क्वेश्चन में आपको ए वेक्टर की वैल्यू दे रखी है, बी वेक्टर की वैल्यू दे रखी है और सी वेक्टर की वैल्यू दे रखी है। इसके साथ एक चीज और ये कही है, इसको जरा समझे। ईच वन, ईच वन का मतलब है A vector, B vector and C vector. Each one of them being perpendicular to the sum of the other two. मतलब हर जो वेक्टर है वो परपेंडिकुलर है बाकी जो बचे हैं दो वेक्टर उनके सम के, ये मतलब है इसका। तो ए वेक्टर परपेंडिकुलर है बाकी बचे दोनों vectors के सम के, बी वेक्टर परपेंडिकुलर है बाकी बचे दोनों vectors के सम के, सी वेक्टर परपेंडिकुलर है बाकी बचे दोनों vectors के सम के। तो ये जो शब्द है ना बच्चों, इसका मतलब ही यही है और तुम्हें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसकी वैल्यू फाइंड करें, पहले इसको समझ लेते हैं ठीक से। बेटा जब भी आपको परपेंडिकुलर दिया होता है तो इसका सीधा सा मतलब ये होता है कि उस वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट बाकी बचे दोनों वेक्टर के सम से कितना होगा, जीरो। ये समझ में आ गया होगा आपको। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं, नीचे सॉल्व करके दिखाता हूं, इसको सॉल्व करूं तो ये आ जाएगा बच्चों A dot B plus A dot C equal to zero. अब इसकी बात करते हैं कि ये वेक्टर भी इन दोनों के सम के क्या है, परपेंडिकुलर, तो इसका मतलब बी वेक्टर डॉट ये है A vector plus C vector equal to zero. तो अंदर अगर डॉट प्रोडक्ट बनाएंगे तो ये क्या आ जाएगा, पहले इसको इससे करेंगे तो ये आ जाएगा A dot B, B dot A भी लिख सकते हो पर उसका मतलब ही यही होता है। क्या लिखेंगे, बी डॉट ए, उसको तुम ए डॉट बी भी बोल सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर क्या है, बी डॉट सी, तो ये B dot C equal to zero. अब इसकी बात करते हैं, ये है सी वेक्टर परपेंडिकुलर है ए प्लस बी, तो आप लिखेंगे कि सी वेक्टर परपेंडिकुलर है तो सी वेक्टर का dot product A plus B के साथ कितना हो जाएगा, जीरो। तो अब आप क्या करेंगे, यहां पर डॉट प्रोडक्ट करें तो ये क्या आ जाएगा, देखेंगे जरा, C dot A plus C dot B equal to zero. बच्चों यहां तक समझ में आ गया होगा आपको। अब आपके पास जो तीन इक्वेशंस आई हैं ना, इन तीनों को हम जोड़ देते हैं। तो जोड़ने पे कौन कौन सी चीज जोड़ेंगे, ये देखो ए डॉट बी है, ये भी ए डॉट बी है, तो जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टू ए डॉट बी। अब ये देखो ये बी डॉट सी है और ये भी बी डॉट सी है, लिखा तो सी डॉट बी है पर इसको तुम बी डॉट ए पढ़ सकते हो। तो क्या हो गया, twice of B dot C.
और ये देखो ये है ए डॉट सी और ये है सी डॉट ए, दोनों का मतलब सेम ही है, तो ये होगा twice of C dot A और इन सब का सम कितना हो गया, जीरो। तो पहले स्टेप में हमें ये चीज़ करनी थी, हमने कर ली। अब आते हैं क्वेश्चन में, हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो बच्चों जब भी इसकी वैल्यू फाइंड करनी होती है तो इसकी वैल्यू फाइंड करने के बजाय आप ये फाइंड करो इसके स्क्वायर की वैल्यू, ठीक हो गया। तो इसके स्क्वायर की वैल्यू, तो इसको हम बच्चों ऐसे लिख सकते हैं A vector plus B vector plus C vector का होल स्क्वायर, और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, हमेशा याद रखना, A vector plus B vector plus C vector dot A vector plus B vector plus C vector, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला वैसा ही बनेगा जैसे आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है, A plus B plus C के होल स्क्वायर का जैसा। क्या होता है वो, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. पर यहां पर जो फॉर्मूला आपका बनेगा बेटा वो कुछ ऐसा बनेगा, मॉड ए का स्क्वायर, मॉड बी का स्क्वायर, मॉड सी का square plus two A dot B plus two B dot C plus two C dot A. आप इसका डॉट प्रोडक्ट इससे करेंगे तो भी ऐसा ही आपको दिखाई देगा और ये फॉर्मूला भी आपको एज it is याद भी रखना है। अब बच्चों मॉड ए की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखी है पहले ही थ्री, मॉड बी की वैल्यू फोर और मॉड सी की वैल्यू फाइव। तो पुट करते हैं, तो इसकी वैल्यू थ्री है तो थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन, इसकी वैल्यू फोर है तो फोर का स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटीन, इसकी वैल्यू फाइव है तो फाइव का स्क्वायर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। और ये बच्चों जो बचे हुए तीन दिख रहे हैं, मैंने ऊपर ही प्रूव कर दिया है, इन तीनों का सम कितना है ज़ीरो। तो इन पूरे की जगह मैं क्या रख लूँगा ज़ीरो, तो सिर्फ यही बचेगा। तो इसको सॉल्व करो तो इसको सॉल्व करने से कितना आ रहा है, देखो ये भी 25 है, 25, तो ये कितना आ गया आपका 50 आ गया। तो इसका मतलब है mod A vector plus B vector plus C vector का स्क्वायर आ गया 50। इसको मैं यहाँ लिख लेता हूँ, तो mod A plus B plus C का स्क्वायर कितना आ गया 50। तो mod A plus B plus C कितना आ गया स्क्वायर रूट ऑफ 50, जिसको हम लिख सकते हैं फाइव रूट टू। तो इस तरीके से बच्चों हमने इस क्वेश्चन को भी यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है। I hope कि आपको ये पूरा सोल्यूशन समझ में आया होगा। Thanks for watching.